ध्यान रखने युग्यक कुछ जरूरी बाते हैं नमबर वन गुटने के बल ज्यादा देर बैटने और काम करने से गुटने खराब हो जाते हैं नमबर तू ज्यादा चाए पीने से आंखों की रोशनी कमजूर हो जाती है 3. कच्ची रोटी और कच्चे फल खाने से दिमाख कमसुर हो जाता है 4. अगर सांस लेने में दिखकत महसुस हो रही हो तो हरी चाई पिए 5. अगर आपको पीले रंग का पेशाब आता है तो आप अंदरोनी तोर पर स्वस्त नहीं हैं या आप फिर पानी कम पी रहे हैं को दूद में थोड़ी सी हल्दी मिला कर पीने से इंसान के जहरे पर चमक आती है और इंसान को कई बीमारियों से बचाता है 6. अगर टेंशन लेने से आपका मन भारी हो रहा है तो आप चौकलेट या गुड़ खा लें मन अच्छा हो जाएगा 8. ज्यादा टेंशन लेने से बुढ़ाबा जलती आता है और कई बीमारियां भी लग जाती हैं 9. केले के शिल्के को कभी भी फिगना नहीं चाहिए इससे चहरा मल लें इससे आपका चहरा निखर जाएगा 10. तक्ये के कवर को हफ़ते में दो बार अवश्याद हो लें वरना सिर्दर्द की दिखत बढ़ जाती है 11. किसी भी जूस को ज्यादा समय तक नहीं रखना चाहिए यहाँ कड़वा हो जाता है और यहाँ हमारे शरीर के लिए नुकसान दायक होता है 12. गाजर का सेवन बहुत ही फाइदे मन होता है आप जूस मुरब्बा या कच्ची गाजर किसी भी तरह से खा सकते है 13. अगर जूते पहनने की वच्छा से पाउं पर धबबे पड़ गए हैं तो इसके लिए 3-4 चमच ग्लिजरिन और एक चमच निम्बू का रस मिलाकर शिशी में भर लें और पाउं के धबबों पर मालिश करें 10 मिनिट बात धोलें कुछ दिनों में धब्बे साफ हो जाएंगे 14. रात को सोते से मेर बादाम के तेल से चहरे पर मालिश करने से चहरा चमकदार बनता है और जुरियां भी नहीं रहती 15. रात को मेथी भीगो दें और सुभा उसमें दूद मिलाकर पेस्ट बना लें और अपने चहरे पर लगा लें इससे आपकी स्किन टाइट हो जाएगी और चहरा चमकदार हो जाता है 16. पेरों के तल्वों में विक्स लगा कर दोने से सीने का कफर दूर होता है और सर्दी जुकाम में भी रहत मिलती है 17. अगर हट्डियां कमसूर हो तो आपके खाने में करोंदे का सेवन करें क्यूंके करोंदे में कैल्शम की मात्रा अधिक होती है इसलिए यह हड्डियों को मजबूत बनाता है 18. रोटी और पराठे पर घी लगा कर खाने से वजन बढ़ता है और शरीर में ताखत आती है 19. पुद्विने के साथ मिश्री का सेवन करने से आउर्तों में पीरियट सम्मधित परिशानी नहीं होती है 20. भीगी हुए बादाम का सेवन करने से पहले बादाम का चिलका उतार ले 20. ज्यादा नमक खाने से हाई प्लेट प्रेशर की दिखत हो सकती है इसलिए ध्यान रखें कि कभी भी सबजी में उपर से नमक ना डाले 22. रोजाना भुने हुए चने खाने से दिमाख ताखतवर बनता है 23. शेप खाने के तुरंद बाद पानी नहीं पीना चाहिए इससे गले में दिखत हो सकती है 24. आउले का मुरब्बा खाने से कभी भी चारीर में विटमिन सी की कमी नहीं होती 25. जो लोग मिटी के बरतन का इस्तिमाल करते हैं वहाँ लोग कम बिमार पड़ते हैं क्यूंकि मिटी के बरतन से जरूरी मिनरल मिलते रहते हैं 26. रोजाना सुभाहरी रंग की चीजों को देखने से नजर तेज होती है 27. अगर बदहजमी से बचना है तो खाने को धीरे धीरे और चबा कर खाएं 28. आलू बुखारे का शर्बत पीने से चहरे पर चमक आती है 29. अंगूर खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं 30. पान के पत्तों को सूजन पर लगाने से सूजन कम हो जाती है 31. लेट कर पढ़ने से दिमाख कमजोर होता है 32. आम को ठंडा करके खाएं ठंडा किये बिना खाने से शरीर पर फोड़े फुंसिया निकलाते हैं और आखों में दिखत हो जाती है 33. बासी आम खाना शरीर में गर्मी पैदा करता है और खट्टा आम का सेवन करना सहथ के लिए नुकसान दाएक है 34. जियादा गुसा करना दिल को कमजोर करता है 35. फटे होटों पर करेले करस लगाने से ठीक हो जाती हैं 36. प्यास करस पीने से पेट साफ होता है 37. कोई भी वजन वाली चीज उठाने से पहले नीम्बू पानी पिया करें 38. पेट की ग्यास को दूर करने के लिए पुदिने का सेवन करें 39. जियादा थुकना शरीर में पानी की कमी लाता है 40. सोने से पहले बालों में कंगा करने से बाल गिरने से रुक जाते हैं 40. जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू करते हैं उनकी याजदाश्ट थेज होती है 42. हर मिर्च खाने से नजर थेज होती है 43. नहाने के बाद अपने कानों के पीछे तेल लगाने से दिमाख थेज होता है 44. दिल के मरीजों को हरी लाइची का सेवन करना चाहिए 44. उल्टा लेटने से बुड़ा बाद जल्दी आता है 46. टीनी की जगा गुड का सेवन करना चाहिए इससे शुगर की दिखत नहीं होती 47. सावले रंग के लिए रोजाना रात को सोने से पहले कच्चा दूद लगाएं इससे त्वच्चा पर निखार आता है 48. रोजाना दिन में दो-तिन बार हलका गुन-गुना पानी पीएं इससे आपके फेफडे हमेशा ठीक रहेंगे 49. कलोंजी का पानी सिर पर लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं 50. रोजाना अपने चहरे पर दहीं लगाएं इससे आपके चहरे पर जुरिया नहीं पड़ेंगी और चहरा चमकदार बन जाता है 51. रोजाना नहाने से शरीर स्वस्त रहता है 52. पत्री की दिखत हो तो टमाटर, पालक और बैंगन का सेवन ना करें 53. पेट में कब्स और ग्यास वगेरा की दिखत के लिए गन्ने का रस फाइदमन्द होता है 54. देसी घी का सेवन करने से हड़िया माजबूत होती हैं और शरीर ताखतवर बनता है 55. टमाटर का रस चहरे पर लगाने से चहरे पर निखार आता है 56. कब्स बचने के लिए खाली पेट केला, आम और खरबूस ना खाएं और ना ही पेट पर खाना खाएं 56. साइकल चलाने से हटियों के दर्द में दिक्कत नहीं होती है 58. बासी रोटी खाने से दांतों में ठंटा गरम लगने की दिक्कत दूर होती है और दांत मजबूत होते हैं 59. नाक में गाय का असली देशी की डालने से दिमाख ताखतवर होता है और डिप्रेशन कम होता है 60. मखाने का सेवन बहुत ही फायदमद होता है रोजाना थोड़े से मखाने जरूर खाएं 61. आलू खाने से पेट की दिक्कत नहीं होती है 72. डबल रोटी दूद के साथ खाने से शरीर का दुबला पंदूर होता है 73. खाना खाने के तुरंद बाद नहाना शरीर के लिए नुकसान दैक होता है 74. जामुन खासी को भी ठीक करता है 74. अच्छे पाके हुए जामुन पर काला नमक लगा कर खाने से खासी में जल्दी आराम मिलता है 74. अगर आपका पेट ज्यादा बढ़ रहा है तो लहसोन के रस से पेट पर मारिश करें इससे बढ़ता हुआ पेट कम होने लगेगा 74. जिन लोगों के सिर पर बाल कम है वहार रात को सोने से पहले चैने की डाल का पानी सिर पर लगाएं इससे धीरे धीरे बाल उगना शुरू हो जाएंगे 77. चाय के उपर से पानी नहीं पीना चाहिए इससे शरीर को बहुत ही नुकसान पहुँच रखता है 78. दूद और केला एक साथ सेवन करने से पेट खराब हो सकता है जब खासी बढ़ जाए तो मीठी चीज का सेवन ना करें वरना गला बैट जाएगा और बोलना मुश्किल हो जाता है 80. बकरी का दूद पीने से बाल लंबे होते हैं दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आज की जानकरी आपको कैसी लगी कमिल बॉक्स में जरूर बता है अगर आपको यह जानकरी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड्स में जरूर शेर कर दीजिए थैंक्स फर वच्छिं